हमारे देश में ऐसी कई जगा हैं जिन्हें जानने के लिए हम हमेशा ही उत्सुक रहते हैं हमारे देश में कई रहसे में चीज़ें चुपी हुई हैं वहीं हम आपको ये भी बता दें कि अपने भारत देश में बेशमार खजाना भी छेपा हुआ है जिहां सोने की चुडिया कहा जाता था भारत को और शायद इसी खजाने की वज़ा से भारत को सोने की चुडिया नाम ख़जाना चिपा हुआ है करोड़ों रुपय का ख़जाना चिपा हुआ है जिनके मिलने से पुरा देश भी सकता है तो चलिए आपको बताते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं है थ्याजानी के हीरा है!」 बतादें आपको कि आपने कई बार हीरे की कई सारी कहानियां सुनी होगी और इसे मैं जब बात की जाए इस हीरे की तो वाकर में यह हीरा भी at दो बेश्कीनती है यह जाता है कि निजाम को यह तना पसंद आया था कि उन्हों ने उसी वक्त किसी मोल भाव के खरीद लिया और उसे उसी का नाम देकर अपने पास रख लिया साल 1995 में एक समझोते के बाद केंद्र सरकार ने महद 218 करोर रुपए में ये खरीद लिया था लेकिन इन सभी आभूशनों के कीमत उस वक्त भी 2000 करोर रुपए की आसपास दी वहीं आपको यह भी बता दें कि इस लिस्ट में नाम आता है पार्टन के खजाने का गुजरात के पा यहां पर एक शिव मंदिर है जिसमें एक समाधी है इस मंदिर की देखरे करने वाले सोवन परिवार का दावा है कि यहां पर उनकी तीन तीन प्यूडियों ने इसी समाधी के नीचे खजाना दबाया हुआ है वागई में यहां पर भी धेर सारा खजाना छिपा हुआ है अंग्रेजों की हुकूमत से पहले धन दौलत हुआ करती थी और उसमें से कुछ आज भी बची हुई है जो इन कुफाओं में कुछ पद्वा ना भास्वामी मंदिर के एक खानों के अंदर बंध है इन खजानों तक किसी आम आदमी का पहुंचना पहुत ही मुश्किल है अब परियाटन इस्थल है लेकिन यहां बड़ी मात्रा में खजाना छिपा हुआ है जिसे अभी तक कोई दून नहीं पाया है इसके लिए कि सस्त्रागार के तैखानों को सेल कर दिया गया है और यहां पर किसी को भी जाने की इजाज़त भी नहीं है तो दर्श को यह थी वो परियाटन नहीं है जिसे एफ़ी मात्रा के ताने की इजा थे लेक्षे जाज़त रखागा हुआ है और किसी को भी तक किसी कोुदाग है ऑर किसी को तो दिए जाना लोगे है जए है।